hello friends, कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल Yashoda किचन में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ कि हम यम दीप को कैसे तैयार करते हैं, कैसे बनाते हैं और किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो बहुत सारे लोग जो है यम दीप जो है धनतेरस वाले दिन जलाते हैं, बहुत सारे लोग छोटी दिवाली वाले दिन जलाते हैं, लेकिन हम जो है धनतेरस वाले दिन जलाते हैं। और कैसे जलाते हैं ये मैं बताऊंगी, लेकिन तरीका सेम होता है, चाहे कोई से भी दिन जलाइए आप, छोटी दिवाली पे या धनतेरस वाले दिन, तरीका सेम ही होगा। तो फ्रेंड चलिए हम यमदीप तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेनी है एक जो है चौकी। आप चाहे तो चौकी ले सकते हैं या पटला ले सकते हैं, लकड़ी का होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए। तो हम यहाँ अगर साफ़ नहीं है तो आप साफ़ कर लीजिए उसको धो के। तो यहाँ पे मैंने साफ़ कर लिया था पटले को। उसके बाद मैं बना रही हूँ यहाँ पे हल्दी का चौक। अगर आपके आस पास कहीं पे गाय का गोबर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, वरना अगर नहीं मिलता तो आप यह है हल्दी का चौक बना लीजिए। इस तरीके से आपको साफ़ करके एक चौका सा लगाना है हल्दी का, जैसे मैं लगा रही हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं चौक बना लूँगी जहाँ पे मुझे स्वास्तिक बनाना, तो इस जगह पे हमें बनाना है स्वास्तिक। तो हमें इस तरीके से ही रखना होता है यमदीप पूरे विधि विधान से और अच्छे से बनाना चाहिए, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए आपसे। तो यहाँ पे मैंने चौक बना लिया है। चौक बनाने के बाद है मैं बनाऊँगी स्वास्तिक। तो हमें आटे से बनाना है स्वास्तिक, तो आप चाहें तो रोली से भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैं आटे से बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैं आटे से बना लूँगी स्वास्तिक। तो स्वास्तिक बनाते समय हमें जो स्वास्तिक की किनारियाँ होती हैं उसको हमें हल्का सा ऊपर को उठाना होता है। मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो सीधी सीधी नहीं रखनी है, हमें हल्का सा गोल आकार दे देना है। तो स्वास्तिक हमें इस तरीके से बनाना है, जिनको नहीं बनाना आता वो इस तरीके से बनाएं। देखिए सीधा स्वास्तिक होना चाहिए, उल्टा स्वास्तिक नहीं बनाना। बहुत सारे लोग जो है उल्टा स्वास्तिक बना देते हैं, ये सीधा है तो आपको इस तरीके से बनाना है। तो आपको ये किनारियाँ इस तरीके से ऊपर को गोल कर देनी है, इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ अभी। स्वास्तिक इस तरीके से बनना चाहिए इसमें। तो यहाँ पे हल्का सा मैं रोली का तिलक लगा दूँगी इनको, स्वास्तिक को। उसके बाद हमें जो है अब बनाना है दिया। तो दिया जो है बहुत सारे लोग जो है आटे का बनाते हैं, बहुत सारे लोग मिट्टी का दिया जो बाज़ार में मिलता है वो ले आते हैं। तो आटा जो है हमें तुरंत ही मल के रखना चाहिए, रखा हुआ नहीं होना चाहिए। या आप रोटियां पका रहे हैं उनमें से ना लीजिए, आपको अलग से ही ये आटा मलना पड़ता है। तो यहाँ मैं, मैं आटा मल लूँगी, मल लिया है मैंने। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको बताने के लिए ही सिर्फ दिखा रही हूँ कि यमदीप कैसे जलाया जाता है। उसके लिए मैंने रखा हुआ आटा ले लिया था ये, लेकिन आप इसको आप यमदीप के लिए तैयार कर रहे हैं तो आपको रखा हुआ आटा बिल्कुल नहीं लेना है। तो आप उसको इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपको ताज़ा तुरंत ही बनाना है, उतना ही बनाना है जितने का आप दिया बनाएं, फालतू नहीं बनाना है आपको आटा। तो यहाँ पे मैंने दीप बना लिया है, इस तरीके से हमें बना लेना है। अगर आप आटे का नहीं बनाना चाहे तो, तो आप मिट्टी का बाज़ार से ले सकते हैं या फिर आप चिकनी मिट्टी का भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम आटे का बनाते हैं, इसलिए मैं आपको आटे का ही दिखा रही हूँ बनाने बना के। तो यहाँ पे हमारा चार जो है मुख का दिया बन गया है। हमें चार बाती का दिया बनाना है।
लगाना है। और चार बाती का दिया लगाने का क्या फ़ायदा है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो चार बाती का दिया क्यों लगाना चाहिए और क्या फ़ायदा है ये सब मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमारा दिया भी तैयार हो गया। दिया हमें ऐसे ही नहीं डायरेक्ट रख देना है चौकी पे, हमें लेने हैं चावल या फिर अगर आपके घर में गेहूँ है तो आप गेहूँ ले लीजिए, बहुत अच्छी बात है। मेरे घर में फ़िलहाल गेहूँ नहीं थे इसलिए मैंने चावल ही ले लिए। तो हमारे घर में जितने चावल बनते हैं उतने मैंने लिए हैं। आपके घर में जितने रोज़ आप चावल बनाते हैं, अगर जितने चावल बनते हैं उतने आप चावल ले लीजिए एक प्लेट में और फिर रख रख लेना है आपको जहाँ पे आप स्वास्तिक बनाया आपने वहाँ पे चौक पे। तो यहाँ पे मैंने जो है चावलों को रखने के बाद उस पर रख दिया है दिया, जो हमने दिया बनाया है आटे का। अब हम लगाएंगे इसमें बातियाँ। तो हमें चार मुख की बाती लगानी है। आप चाहें तो मैंने यहाँ पे मूली की बाती लगाई है क्योंकि अभी मेरे पास साफ़ रुई नहीं थी तो मैंने यहाँ पे मूली की लगा दी है। और आप जो है रुई की बनाइए या मूली की बाती की है, बाती बननी चाहिए बस। तो यहाँ पे मूली की मैंने बातियाँ निकाल दी हैं चार। तो इस तरीके से आपको बातियाँ तैयार कर देनी है चार। अब इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो फ्रेंड्स, ऑयल जो है आपको तेल जो है सरसों का ही लेना है। यहाँ मैं तिल का तेल दिखा रही हूँ आपको, लेकिन आपको इस दिए के लिए सरसों का तेल ही होता है। आपको ना देसी घी लेना है, आपको कोई भी ऑयल नहीं लेना, कोई भी घी नहीं लेना, सिर्फ सरसों का तेल का दिया जलता है ये तो सरसों के तेल का ही जलाना है। कुछ लोग जो है देसी घी का जलाते हैं तो उनकी अपनी परंपरा होती है, अपने घर की विधि अपने उससे जलाते हैं हिसाब से, लेकिन यहाँ पे ये दिया जो है वैसे सरसों के तेल का ही लगाया जाता है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक सिक्का। तो यहाँ पे मैं एक का सिक्का डालती हूँ, इसलिए मैं आपको वही दिखा रही हूँ जो मैं खुद करती हूँ। लेकिन अगर आप कौड़ी डालते हैं तो आप कौड़ी भी डाल सकते हैं इसकी जगह पे, लेकिन मैं यहाँ पे सिक्का डाल रही हूँ। अगर आपके पास कौड़ी है तो आप वो डालिए, वो भी अच्छी, बहुत अच्छी होती है, तो वो डाल दीजिए आप इसके बीच में जो है बात दिए में। अब हम जला लेंगे दिया। तो हमें दिया जलाने से पहले सबसे पहले करना है इसके चारों तरफ तिलक। दिए के चारों तरफ हमें तिलक करना है, फूल दीप मतलब हमें पूरी इसको विधि से पूजा करके अच्छे से पूज के उसके बाद ही इस दिए को लगाना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे तिलक लगा लिया है चारों तरफ। आप चाहें तो चारों कोनों पे एक एक तिलक लगा सकते हैं। यहाँ मैंने पूरे पे तिलक लगा दिया, थोड़ा सजा दिया है इसको, बस इतना है तिलक लगा के। तो यहाँ पे मैंने दिया जला दिया है। तो फ्रेंड्स, ये चारों दिए जो है हमने जो है जला दिए हैं। अब इन दियों का क्या फ़ायदा है चारों दिए का, ये भी बताती हूँ। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि दक्षिण दिशा किस तरफ है, तो
तो वो चार बाती का जो दिया लगाएंगे ये वाला, तो ये दिए की लौ जो है चारों दिशाओं की तरफ जाएगी, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो जो एक एक बाती का दिया लगाते हैं तो उनकी दिशा, उनकी जो जो बाती की दो लौ है वो एक ही तरफ जाती है बस, और उनको गलत भी लगा देते हैं कभी कभी, उनको नहीं पता होता दक्षिण दिशा किस तरफ है, तो वो गलत तरीके से लगा के दिए आ जाते हैं। तो अगर हम ये वाला दिया लगाएंगे तो ये चारों दिशाओं की तरफ दिए की लौ जाती है। तो अगर हमें नहीं भी पता होगा, अगर हम गलत दिशा में दिया लगाएंगे तो ये हर जगह जाएगी, तो ये इसका फ़ायदा ही फ़ायदा होगा।
और फ्रेंड्स, इस दिए को वैसे हमें दक्षिण की तरफ मुख करके ही लगाना चाहिए और दक्षिण की तरफ ही ये दिया लगाना चाहिए। लेकिन दिया आप अगर किसी तरफ भी लगा रहे हैं, लेकिन आप किसी से पता कर लीजिए कि दक्षिण किस तरफ है, तो आपको मुख उसी तरफ करना है, अपना मुंह दक्षिण की तरफ ही करना है इस दिए को लगाते वक्त। और दिया लगाते वक्त आपको जो है अपने सीधा घर में आ जाना है। अब दिया कैसे लगाएं हम, तो दिया हमें जो है मुख्य द्वार जो होता है हमारा घर के बाहर का मेन गेट, हमें बाहर की साइड लगाना है इस दिए को। और हमको दिया लगा के सीधा घर में आ जाना है। और जो आपके साथ दिया, मतलब कोई आपके साथ है, आपका घर का मेंबर आपके साथ ही बाहर गया है दिया लगाने के लिए गेट पे, तो आपको जो है उनको भी साथ में लेके आना है। बाहर किसी को नहीं रहना है उस वक्त। अगर कोई दूर है या काम पे है या फिर कहीं पे है, दुकान वुकान पे है, देर में आएंगे वो, तो उनको रहने दीजिए। लेकिन जो अगर आपके आसपास कोई है तो उनको घर में ले आइए अपने साथ ही दिया लगाने के बाद। और जब तक दिया ठंडा ना हो जाए उस दिए को मत देखिए पीछे मुड़ के। और जिस वक्त आप दिया लगा रहे हों उस वक्त आपको यम जी से जो है प्रार्थना करनी चाहिए, हे यम देवता, हमारे जो है घर में कोई भी नेगेटिव एनर्जी ना आए और हमारे घर में किसी की अकाल मृत्यु ना होए, सब इससे दूर रहें और हमें इसका भय भी ना हो, डर भी ना हो। और अगर कोई हमसे गलती हो गई है या कुछ भी किसी से गलती से हमने कुछ कह दिया है, उसके लिए हमें क्षमा कीजिए। तो यही सब पूजा अर्चना करने करते हुए आपको बोलना है और बोल के सीधा दीप जला रख के और आ जाना है। दीप आपको घर में ही जलाना है, जला हुआ दीप आप लेके बाहर जाइए और उसको रख के आ जाइए। बस आपको पीछे मुड़ के नहीं देखना है, सड़क की तरफ नहीं देखना है, आप घर में आ जाइए और ठंडा दीप हो जाए उसके बाद आप इसको जो है बाहर जा सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।